नमस्कार, मैं Rakesh Raman, biology फैकल्टी। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल RBC पर। स्टूडेंट, हम सभी जानते हैं कि प्रकृति अभी पूरी मानव जाति को चैलेंज दे रही है। एक छोटा सा कोरोना वायरस इतने एडवांस्ड एनिमल ह्यूमन बींग्स को इतना ज़्यादा प्रभावित कर रहा है। स्टूडेंट, हम सब ये चैलेंज जीतेंगे, ज़रूर जीतेंगे, इसलिए मैंने लिखा है कोरोना हारेगा और मानव जीतेगा। लेकिन स्टूडेंट, हम और आप क्या सिर्फ इस चैलेंज को ही जीतेंगे? सिर्फ प्रकृति में जो कोरोना वायरस आया है सिर्फ इसी से जीतेंगे? नहीं स्टूडेंट, एक छोटा सा वायरस वो हमारे स्टडी को कैसे प्रभावित कर सकता है स्टूडेंट। हम अपने स्टडी को जारी रखते हुए और अच्छी तरीके से जारी रखते हुए हमें इस कोरोना वायरस पर विजय प्राप्त करना है। हमें ये युद्ध भी लड़ना है और हमें वो युद्ध भी लड़ना है। और मज़े की बात तो ये है कि हम दोनों पर विजयी भी प्राप्त करेंगे। हम नीट का रिजल्ट भी 2020 में ही देंगे और हम कोरोना से भी बस इसी साल जीत कर बाहर भी निकलेंगे। तो हमें दोनों लड़ाई एक साथ जारी रखनी है स्टूडेंट। आप सभी को पता है कोरोना वायरस से लड़ने के लिए हम सभी मिलकर लड़ रहे हैं, हम सब सरकार का सहयोग कर रहे हैं, सरकार हमारी सहयोग कर रही है, हम कोरोना वायरस से अपनी लड़ाई जारी रखें स्टूडेंट। लेकिन इस समय हाँ, हमारी और आपकी जो लड़ाई NEET 2020 से चल रही थी उसको यहाँ पर खत्म नहीं करना है, उसको यहाँ पर धीरे नहीं करना है स्टूडेंट। तो आइए आज हम आपसे बात करेंगे कि NEET 2020 में प्रिपेयर होने वाले स्टूडेंट कैसे इस लॉकडाउन के दौरान भी बिना प्रभावित हुए अपनी स्टडी को जारी रख सकते हैं और बहुत भली भांति जारी रख सकते हैं स्टूडेंट। तो मैं स्टार्ट करता हूं स्टूडेंट बताना कि आप लॉकडाउन के दौरान कैसे इफेक्टिव स्टडी करें और आप अपने प्रिपरेशन को कैसे फाइनल शेप दें। ये डिस्कस करने से पहले मैं NEET 2020 में प्रिपेयर होने वाले स्टूडेंट्स को चार कैटेगरी में डिवाइड कर रहा हूं स्टूडेंट। जो भी स्टूडेंट प्रिपेयरिंग स्टूडेंट है NEET 2020 के लिए, मैं उसको चार कैटेगरी में डिवाइड कर रहा हूं। एक वो जो फाइनल स्टेप पर पहुंच चुके थे, एक वो जो थर्ड स्टेप पर पहुंच चुके थे, एक वो जो सेकेंड स्टेप पर पहुंच चुके थे और एक वो जो फर्स्ट स्टेप पर पहुंच चुके थे। मैं चारों स्टेप को अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड करने का क्राइटेरिया भी बताऊंगा, फिर ये बताऊंगा कि वो स्टूडेंट अपने कैटेगरी से अगले कैटेगरी में कैसे शिफ्ट होगा और फाइनली फाइनल स्टेप पर पहुंचकर नीट के लिए कैसे प्रिपेयर होगा स्टूडेंट। हम सभी को पता है, स्टूडेंट को भी पता है, टीचर्स को भी पता है, पेरेंट्स को भी पता है, जो स्टूडेंट जिस भी लेवल पर सस्टेन कर रहा था लॉकडाउन से पहले, हर स्टूडेंट, मेजॉरिटी स्टूडेंट अपने स्टेप से नीचे खिसक गया है। स्टूडेंट, हमें घबराना नहीं है। ह्यूमन बीइंग से बड़ा कोई चीज हो सकता है क्या यार? इस नीट को हमने बनाया है या नीट ने हमें बनाया? मानव जाति ने ना एग्जाम को बनाया है, एग्जाम को माना, एग्जाम ने मानव जाति को थोड़ी ना बनाया है। तो ये हमें क्या चैलेंज करेगा, नीट या फिर कोरोना वायरस? हम दोनों से लड़ेंगे। आइए हम आपको बता रहे हैं कि हम नीट से कैसे लड़ेंगे। सुनिए, पहला कैटेगरी जो स्टूडेंट फाइनल स्टेप, वो स्टूडेंट जो NEET 2020 में देने के लिए अपनी लड़ाई साल भर जारी रखे, साल भर पूरा मेहनत करा उन्होंने और सारे चैप्टर्स को प्रिपेयर किया है और अच्छे से प्रिपेयर किया। और उन्होंने जब लॉकडाउन के दौरान पहले जो भी टेस्ट पेपर वो दे रहे थे अच्छा परफॉर्म कर रहे थे, 600, 620, 650, 570, 585 ये स्कोर कर रहे थे। वो स्टूडेंट को मैं मानकर चल रहा हूं कि वो फाइनल स्टेप पर थे। अगर वो स्टूडेंट अभी भी यही है तो आप बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं इस लॉकडाउन के दौरान भी और आपको मेहनत जारी रखना है। अगर आप उस स्टेप से नीचे खिसक गए हैं तो आप थर्ड स्टेप में आ गए। अब सुनिए, मैं आपको बताता हूं कि थर्ड स्टेप वाले कौन हैं। ये वो स्टूडेंट हैं जिन्होंने साल भर कड़ी संघर्ष की, कड़ी लड़ाई लड़ी अपनी बुक से, अपने टेस्ट पेपर से, बहुत मेहनत किया उन्होंने, बहुत मेहनत में कोई कमी नहीं छोड़ी है, लेकिन किसी कारणवश तबीयत खराब हो गया, उतना ज़्यादा नहीं क्लासेस कर पाए, किसी कारणवश घर चले गए किसी काम से, कोई पर्टिकुलर टॉपिक छूट गया, मेजोरिटी टॉपिक नहीं, कोई पर्टिकुलर टॉपिक छूट गया। सपोज दैट बायोलॉजी में आपका ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज छूट गया है, क्लास ही नहीं किया आपने। जो रिपीटर्स हैं वो पहले पढ़े होंगे हो सकता है, जो फ्रेशर हैं वो तो पहली बार पढ़ते हैं, तो वो टॉपिक आपका छूट गया था और आपने आज तक उसको प्रिपेयर नहीं किया, क्योंकि जब भी आप आए क्लास में, जब आप लौटे घर से, तो आप करंट टॉपिक के साथ साथ टीचर के साथ साथ चलते रहे और उसको अच्छे से प्रिपेयर किया आपने, तो कुछ पर्टिकुलर टॉपिक आपका छूट गया है, वो बच्चे माने जाएंगे थर्ड स्टेप में। मतलब इनकी प्रिपरेशन भी अच्छी है, इनकी प्रिपरेशन भी अच्छी है, लेकिन इन्होंने सारे टॉपिक्स को पढ़ा है अच्छे से, इन्होंने कुछ टॉपिक्स छोड़ दिया है। तो आइए इन दोनों स्टूडेंट्स के लिए मैं बात करता हूं।
पहले मैं बात करता हूं फाइनल स्टेप वाले स्टूडेंट के लिए। ये स्टूडेंट सबसे पहले ध्यान रहे, किसी भी लेवल का स्टूडेंट हो, सबसे पहले अभी लॉकडाउन के दौरान आप अपने हेल्थ पर ध्यान दें, क्योंकि अगर आपका हेल्थ मेंटेन नहीं रह सकता तो आप कोई स्टडी नहीं कर सकते। आप किसी भी लेवल पर सस्टेन कर रहे हो, आपका स्टडी अच्छा नहीं चल रहा अगर आप हेल्थ मेंटेन करके नहीं रख रहे तो। तो हेल्थ को मेंटेन रखना है, जो भी अवेलेबल फूड है, पैक्ड फूड मार्केट से ले आइए। अगर आप हॉस्टल्स में रह रहे हैं, फंस गए कहीं भी, पैक्ड फूड ले आइए, मिल्क मिल जाता है इजीली, ब्रेड मिल जाता है, ये सब खाइए। अगर हॉस्टल में खाना अच्छा नहीं मिल रहा, लेकिन फ्रूट्स खाइए, फ्रूट्स उससे ज़्यादा बेटर क्या हो सकता है। लेकिन क्या आप अपने हेल्थ को पहले मेंटेन रखिए, फिर बताता है कि आप स्टडी कैसे कीजिए। जो फाइनल स्टेप पे स्टूडेंट है वो आज से डिसाइड कर लीजिए, टाइमिंग फिक्स कर लीजिए 2 से 5 का पीएम। ये टाइमिंग आप फिक्स कर लीजिए। इस टाइमिंग में आपको कुछ पढ़ना नहीं है, कोई स्टडी नहीं, कोई काम, किसी से कुछ नहीं। उस दौरान आप अपने मोबाइल को फ्लाइट मोड में डाल दीजिए, साइलेंट कर दीजिए, और आप क्या कीजिए, आपके पास होंगे previous year questions paper set, full syllabus का सेट। आपके पास अगर 10 साल के सेट हैं तो बहुत अच्छा है। उस 10 साल के सेट में 15 सेट पेपर आपको मिलेगा 10 साल के पेपर में। कैसे? NEET 2015 भी दो बार हुआ था, उसके बाद से जब भी नीट हो रहा है तो अलग अलग स्टेट में होते हैं तो 2-3 सेट पेपर आ जाते हैं। इस ब्याह पे अगर आप देखेंगे तो आपको 14-15 सेट मिल जाएंगे 10 साल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, जो फुल सिलेबस है, जो नीट में आए हुए हैं फाइनल पेपर। आप उसको एक एक करके उठाइए 2019 से। आज शाम 2 से 5 आप अलार्म लगाकर बैठिए, इन्वायरमेंट पूरा सेपरेट कर लीजिए। ऐसा एनवायरनमेंट जैसे आप टेस्ट पेपर दे रहे हैं, रूम पर टेस्ट पेपर दे रहे हैं, ऐसा एनवायरनमेंट रूम में आप क्रिएट कीजिए। उसके बाद आप 3 घंटे कूल माइंड से पेपर दीजिए, ये सोचकर कि आपका फाइनल एग्जाम हो रहा है आज, सेंटर आपके रूम पर ही पड़ गया है, ये सोचकर आपको पेपर देना है। 3 घंटा खत्म। आप पेपर कैसे अटेम्प्ट करते हैं ये आपके अकॉर्डिंग, अभी मैं बताऊंगा पेपर भी कैसे अटेम्प्ट करना है। मान लिया जाए कि आपका बायो अच्छा है तो आप पहले बायो अटेम्प्ट करें। आपका फिजिक्स बहुत अच्छा है तो आप पहले फिजिक्स अटेम्प्ट करें, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। आपका केमिस्ट्री अच्छा है तो आप पहले सुनिए, बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं जिनका फिजिकल केमिस्ट्री बहुत अच्छा है, इनऑर्गेनिक खराब है, ऑर्गेनिक खराब है, वो पहले केमिस्ट्री का फिजिकल का क्वेश्चन ढूंढ ढूंढ के निकालते हैं। स्टूडेंट फुल सिलेबस में आपको फिजिकल का क्वेश्चन सीक्वेंस में थोड़ी होगा, ये टाइम वेस्ट ना करें स्टूडेंट। अगर आप केमिस्ट्री अटेम्प्ट कर रहे हैं तो पूरा केमिस्ट्री अटेम्प्ट करें, क्वेश्चन ढूंढने में समय नहीं लगाएं, वो फालतू सब। आपका 5 मिनट भी अगर क्वेश्चन ढूंढने में गया तो आप सोच रहे हैं वो 5 मिनट बहुत इंपॉर्टेंट होता है यार, 3 घंटे में नहीं बर्बाद करना है वो समय। आपका जो सब्जेक्ट प्रिपेयर हो उसका भी सीक्वेंस होगा फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी में, उसी सीक्वेंस से आप पेपर अटेम्प्ट करें।
अगर आपका इक्वली प्रिपेयर्ड है तो आप मुझसे पूछेंगे तो मैं प्रीफर करूंगा कि आप पहले बायो अटेम्प्ट करें, then physics, then chemistry, not physics last में, फिजिक्स बीच में, क्योंकि स्टार्टिंग में जब करते हैं तो अगर फिजिक्स का क्वेश्चन नहीं बने तो डिप्रेशन होने लगता है, लास्ट में करते हैं तो घबराहट होने लगता है टाइम को लेकर, तो फिजिक्स को बीच में रखें। और बायोलॉजी अगर स्टार्टिंग में आप कर रहे हैं तो एक घंटा समय दीजिए बायोलॉजी को, और एक घंटा समय देने के बाद दस मिनट में ओमार वगैरह भर के कंप्लीट, फिर फिजिक्स, फिर केमिस्ट्री। मैं एक वीडियो में आपको यह भी बताऊंगा कि टेस्ट पेपर कैसे अटेम्प्ट करना है, स्पेशली इन बायोलॉजी। मैं आपको निगेटिव मार्किंग रिमूव करने के पूरे तरीके बताऊंगा, नेक्स्ट वीडियो मेरा वही आएगा। और आप अगर उस तरीके को अपना लिए, यकीन मानिए मेरे बहुत सारे स्टूडेंट्स बायोलॉजी में प्रिपरेशन सेम रखकर भी टेस्ट पेपर में स्कोर करने लग गए। उन्होंने बोला सर इस तरीके में जान है, क्योंकि तरीका ही उन्हें नहीं मालूम है ना कि कैसे पेपर, पेपर अटेम्प्ट करना ही कला है स्टूडेंट। वो आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा, आप बताऊंगा, आप जरूर वो वीडियो देखिएगा, आपको समझ में आएगा कैसे निगेटिव मार्किंग कम करें बायो में। अभी मैं बता रहा हूं, आप पेपर तीन घंटे दीजिएगा, फिर जैसे आपका अलार्म बजे स्टॉप, सब काम स्टॉप, रुक जाइए, अब खत्म। आपका ओमार होगा, अगर ओमार अभी नहीं है, लॉकडाउन में नहीं मिल रहा, वैसे तो बुक्स की दुकान खुल चुकी है, अगर नहीं मिल रहा लॉकडाउन तो आप क्या कीजिए, नंबरिंग के अनुसार लिख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, मान लेंगे पाँच मिनट ऊपर नीचे मान लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद आप उसका आंसर, जब पहला काम हुआ आपका क्या, daily wise test paper for three hours, किसका, previous year question full syllabus का। फिर आप एक घंटा रेस्ट करके पेपर का सेल्फ एनालिसिस कीजिए। ये कैसे करेंगे ये भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। मैं नेक्स्ट वीडियो में यही बताऊंगा कि कैसे बच्चे को टेस्ट पेपर अटेम्प्ट करना चाहिए, कैसे रूम पर क्वेश्चन प्रैक्टिस करना चाहिए और कैसे बच्चे को पेपर का एनालिसिस करना चाहिए। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है student. Paper analysis is half preparation for examinations. मेरा पर्सनली ऐसा मानना है कि अगर आप टेस्ट पेपर का रेगुलर एनालिसिस किए हैं तो आपका आधा प्रिपरेशन वही है साल भर का। मैं नेक्स्ट वीडियो में ये बताऊंगा कि पेपर एनालिसिस का सही तरीका क्या है। बहुत सारे बच्चों को फायदा हुआ, बहुत सारे वीक स्टूडेंट को फायदा हुआ, बहुत सारे जो एवरेज प्लस स्टूडेंट थे उन्होंने बोला सर अब तो बहुत ज़्यादा मार्क्स आने लगे, मेरे कॉन्फिडेंस बढ़ गया। ये मैं नेक्स्ट वीडियो में बात करूंगा। तो आप पेपर का एनालिसिस कीजिए उसी दिन। आपको पेपर एनालिसिस के दौरान ये पता चल जाएगा कि आपका वीक टॉपिक कौन है, पता चल जाता है। आप उसका नाम लिखें, यानी कि आपने क्या किया, daily wise test paper self analysis, teachers का एनालिसिस नहीं, खुद का एनालिसिस। उसके बाद आपने वीक टॉपिक को पहचाना। वीक टॉपिक को पहचानने के बाद मैं बायोलॉजी की बात कर रहा हूं, मान लिया जाए आपका डाइजेस्टिव सिस्टम का क्वेश्चन गलत हो रहा है, आपने उसको रिमार्क कर लिया कि मेरे टॉपिक मेरा वीक है, तो अब आप क्या करेंगे, निकालिए एनसीईआरटी। मान लीजिए डाइजेस्टिव सिस्टम का एनसीईआरटी में सेवन पेजेस हैं, सात पेज, तो आप क्या कीजिए, डेली वाइज एक पेज पढ़िए। नहीं पढ़ना दिन भर पूरा पढ़िएगा तो आपका दिमाग वीक टॉपिक को पढ़ने में दिमाग ज्यादा लगता है, तो आप एक पेज डेली पढ़िए, एक घंटा दीजिए, एक एक लाइन का, सिर्फ एनसीईआरटी पढ़ना है स्टूडेंट, अभी टाइम नहीं है हमारे पास, एक एक लाइन का आप निचोड़ निकालिए। सपोज that NCERT में लाइन दिया हुआ है, digestion is the process of breakdown of complex macromolecule into simple and absorbable form. या पूरा लाइन पढ़े, उसके बाद इसको इस पर मंथन कीजिए कि लाइन क्या बोल रही है। अगर आप हिंदी बैकग्राउंड से हैं तो किसी वर्ड में प्रॉब्लम आ रही है तो आप डिक्शनरी में ढूंढिए, मोबाइल में ढूंढिए उसका मीनिंग, और आप उसका पहले पूरा मीनिंग निकालिए खुद से कि क्या करिए। अगर वो मीनिंग समझ में आ जाए तो उसका शॉर्ट फॉर्म आप अपने एक पेपर पर लिखिए, नोट्स, उसको मैं बोलूंगा सेल्फ नोट्स। जैसे डायरेक्शन लिखा आपने, क्या लिखा, process of breakdown of complex molecule, इतना बात लिख दीजिए बस, तो आप समझ जाएगा जब कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल टूटेगा तो सिंपल ए में ना बदलेगा जी, कॉम्प्लेक्स टूट के कॉम्प्लेक्स थोड़ी बन जाएगा यार, कॉम्प्लेक्स टूट के तो सिंपल ही बनेगा। तो आप उसका शॉर्ट फॉर्म जब लिखिएगा ना तो आपको जब एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन आ जाएगा नीट में तो आपका वो सही हो जाएगा। हर मान लीजिए लाइन दिया हुआ है, मान लीजिए आप इकोलॉजी, इकोलॉजी पढ़ रहे हैं, आप जैसे स्टार्ट किए इकोसिस्टम पढ़ना, तो आप पढ़े ecosystem is the structural and functional unit of nature, आपने पढ़ा, आपने फिर हेडिंग लगाया इकोसिस्टम, एरो मार के लिखा structural and functional unit of nature. मतलब ऐसे आप सेल्फ नोट्स बनाइए। जब आप सेल्फ नोट्स एक पेज का डेली बना लीजिएगा, उसके बाद आप पहले आप सेल्फ नोट्स को रीड कीजिए और दोबारा आप उस पेज को एनसीईआरटी को रीड कीजिए। वो पेज से अगर नीट में एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन आया, आता ही है, तो आपका वो क्वेश्चन सही होगा। यह है self preparation and self notes. इसको मैं डिटेल में बनाने भी सिखाता हूं, वो मेन कोर्सेज के दौरान, लास्ट टाइमिंग में उतना पॉसिबल नहीं है, लास्ट टाइमिंग में इतना ही पॉसिबल है। ये आप कीजिए। तो न, क्या करेंगे आप, make self notes for that topics. इसके बाद जो टॉपिक आपका अच्छा है बायो में, उस टॉपिक में आप क्या कीजिए, डेली वाइज एनसीईआरटी रीड कीजिए, डेली वाइज। और एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चंस कहीं से भी जो एनसीईआरटी बेस्ड हो, बहुत सारे बच्चे के अपने अपने इंस्टीट्यूट्स के बुकलेट हैं, कहीं से भी NCERT based question, not previous year, previous year के यहां से करने हैं फुल सिलेबस से आपको एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन कीजिए, जो भी गलत हो उसका एनालिसिस कीजिए। ये भी मैं बताऊंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में कि रूम पर जब आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं तो कैसे करना चाहिए और उसका एनालिसिस कैसे करना चाहिए, कैसे इजी वे में एनालिसिस होता है और उसका आउटपुट ज्यादा कैसे ले सकते हैं, ये हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे स्टूडेंट।
किसी भी हालत में आपका कोई भी डाउट नहीं बचना चाहिए, कोई भी डाउट नहीं। आपको पूरी बायोलॉजी में जो भी डाउट है, अभी आपको मैं व्हाट्सएप नंबर जारी करूंगा, आप मुझसे पूरी बायोलॉजी में जो भी डाउट आप मुझे सेंड करें, व्हाट्सएप पे मैसेज करें, मैं उसका कंप्लीट लॉजिकल रीजन आपको सेंड करूंगा। अगर वो व्हाट्सएप पर समझाना पॉसिबल नहीं होगा, मैं आपको कॉल करके समझाऊंगा। कॉल से भी नहीं समझ में आएगा, मैं आपको शॉर्ट वीडियोस बनाकर भेजूंगा, लेकिन आपका डाउट रहेगा नहीं बायो में। आप भेजें मुझे, लेकिन किसी भी कीमत में आपका किसी भी सब्जेक्ट में डाउट नहीं रहना चाहिए, क्योंकि स्टूडेंट्स आप फाइनल प्रिपरेशन वाले स्टूडेंट हैं, आप फाइनल स्टेप पर हैं। यही आपका नंबर बूस्ट करेगा, यही आपको और आगे ले जाएगा। अगर आप 600 पे हैं तो आपको 650 पे ले जाएगा। यही कि आपका डाउट क्लियर होना चाहिए, सारा डाउट क्लियर। तो आप अपने प्रिपरेशन को ऐसे ही करें। ये जो अभी मैंने तरीका बताया, फाइनल स्टेप और थर्ड स्टेप बच्चे वाले के लिए कॉमन तरीका है, थोड़ा सा डिफरेंस इन दोनों में। बस इस तरीके को और ज्यादा सीरियसली करना होगा थर्ड स्टेप वाले बच्चे को, क्योंकि उनका और भी टॉपिक छूटा हुआ है, तो उनको ज्यादा टाइम देना पड़ेगा। और फाइनल स्टेप वाले और ज्यादा देंगे तो अच्छी बात है, रैंक आएगा आपका, सिलेक्शन तो श्योर है आपका। ये बात हुई मैंने फाइनल स्टेप और थर्ड स्टेप। नेक्स्ट आइए आपको बात कर रहे हैं सेकेंड स्टेप और फर्स्ट स्टेप। सुनिएगा स्टूडेंट, घबराने की बात नहीं है, बच्चे सारे हमारे हैं, चाहे वो फर्स्ट स्टेप वाले हो या फिर फाइनल स्टेप या फिर फर्स्ट स्टेप, सारे बच्चे ही हैं यार। आपको मैं बताता हूँ सेकेंड स्टेप और फर्स्ट स्टेप वाले बच्चे कौन हैं। सेकेंड स्टेप वाले वो हैं जिन्होंने आधा सिलेबस पढ़ा है और आधा पढ़ा ही नहीं है, क्लास छोड़ दिया, मस्तियाँ कर ली, कुछ भी कर लिया, अदरवाइज आप मोबाइल चलाने में रह गए, पबजी खेलने में रह गए, कुछ भी ऐसा आपने कर लिया, समय बर्बाद कर लिया आपने। आधा चैप्टर्स को आपने प्रिपेयर किया, आधे टॉपिक्स को फुल सिलेबस में और आधे को प्रिपेयर नहीं किया है, वो है सेकंड स्टेप वाले बच्चे। मतलब अगर इन्होंने अभी भी दो महीने हैं, अगर मानूं तो मैं अब जहां तक इन्फॉर्मेशन आ रही है, फाइनल इन्फॉर्मेशन नहीं आई, फाइनल तो मई के लास्ट वीक बता रहे हैं, अगर इन्फॉर्मेशन आती है तो बताया जा रहा है कि जून के लास्ट वीक में होगा या सेकेंड वीक में होगा, तो आपके पास अभी कुल मिलाकर डेढ़ महीना है। अगर आपने जी जान झोंक दिया तो सेकेंड स्टेप वाले बच्चे भी सिलेक्ट हो सकते हैं। ऐसा बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, हमारे स्टूडेंट भी हैं, बहुत सारे ऐसे हैं। अगर आपने जी जान झोंक दिया तो आपका भी सिलेक्शन हो जाएगा इस साल। वो है सेकेंड स्टेप वाले, बताऊंगा कैसे करना है। एक है फर्स्ट स्टेप वाले, उन्होंने पूरी सिलेबस का हाफ बोलिए या उससे कम बोलिए पढ़ा है। एक बात बताऊं बच्चे, इस दोनों कैटेगरी में ना बहुत सारे बच्चे तो जानबूझकर टाइम पास करने वाले थे, बहुत सारे ऐसे बच्चे थे जिन्होंने जिन्हों मजबूरियों ने घेर लिया, कोई ना कोई मजबूरी आ गई, घर में ऐसा कुछ मिसहैपनिंग हो गया, अपने हेल्थ के साथ कुछ ऐसा मिसहैपनिंग हो गया जो हमारा सिलेबस छूट गया।
चलिए हम बात करते हैं, अगर वो बच्चे जानबूझकर भी समय बर्बाद किए हों तो उनको भी समझा रहा हूँ, और जिनके साथ ऐसा मिसहैपनिंग हुआ मैं उनके लिए हमेशा साथ खड़ा हूँ। मैं समझता हूँ बच्चों के दर्द को, हमेशा समझता हूँ कि उनके साथ क्या हो रहा है। अब मैं आपको बात करता हूँ, उससे पहले एक कहानी सुनाता हूँ आपको मैं। आप सपोज कीजिए कि आपका ये मंजिल है, ये रेड मार्कर है, ये आपका मंजिल है, और कोई भी बंदा इस मंजिल पर पहुंचना चाहता है वो यहाँ है, और जर्नी यहीं से स्टार्ट होती है, ठीक है। स्टार्टिंग पॉइंट ये है और फाइनल पॉइंट ये है। अब ये बंदा यहाँ से चलना स्टार्ट किया, चलते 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 यहाँ पहुंचा। मगर एक दूसरा बंदा है, ये ब्लैक वाला, ग्रीन वाला, ये भी चलना स्टार्ट किया। आपने गौर किया, ये ब्लू वाला बंदा चल रहा था, ये देखिए ग्रीन वाला बंदा, गौर किया आपने, स्पीड का अंतर है। मंजिल के पास इन दोनों ने पहुंचे, लेकिन स्पीड का अंतर है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये स्पीड का अंतर कैसे आया, तो मैं अगर सब्जेक्ट पे बात करूं तो हर किसी का बेसिक सेम नहीं है। बेसिक सेम नहीं होने की वजह से स्पीड में अंतर आ रहा है। हमने बहुत सारे स्टूडेंट तैयारी कराए हैं, हमने देखा है कि भाई ये पढ़ाई तो सेम, पढ़ाई तो मैंने पूरा बायो सभी को, फिर इसका नंबर अधिक, इसका नंबर कम क्यों आ रहा, जबकि ये भी पढ़ने वाला बच्चा है, ये भी पढ़ने वाला बच्चा है, ये भी जी जान लगाता है, ये भी जी जान लगाता है, फिर भी इसका नंबर कम आता है। रीजन, वो अभी स्लो स्पीड से चल रहा है और ये फास्ट स्पीड से चल रहा है। कारण, इन्होंने बायो के बहुत सारे टर्न टेंथ में पढ़ लिए थे और इन्होंने नहीं पढ़ा था। इन्होंने जो नहीं पढ़ा था तो इनका गलती नहीं है, गलती किसका है, किसी को दोष देना तो वैसे सही नहीं है, मगर जब फैक्ट है वो तो मैं खुलेआम बोलता हूँ। फर्स्ट, इंडिया के एजुकेशन सिस्टम, स्पेशली हमारे बिहार के एजुकेशन सिस्टम की गलती है। सेकंड, जो भी टीचर्स आपको टेंथ लेवल पर पढ़ाए उन्होंने आपको सीरियसली नहीं पढ़ाया। पेरेंट्स को दोष मत देना बच्चों, पेरेंट्स अपने तरीके से पूरा किए हैं, उनकी जो क्षमता थी वो क्षमता के अनुसार किए हैं। अगर उन्हें इतना पता होता कि टीचर अच्छा नहीं है तो क्या वो जानबूझकर रखते? नहीं ना रखते, उन्हें पहचानने की एबिलिटी नहीं थी, वो यहाँ पर दोषी नहीं है इस तरीके से। हाँ, लेकिन आपका टीचर, उनको पता था किसको कितना सिखाना है, नहीं सिखाए, सिखा नहीं पाए तो कुल मिलाकर वो दोषी हैं। मैं किसी का नाम नहीं ले रहा, लेकिन आप अपने प्रीवियस टीचर्स को गौर कीजिए कि वो आपको कितना सिखाया। खैर हटाइए, किसी को दोष देने से बेटर है कि हम अपना इंप्रूव करें। अब आपको बताते हैं इंप्रूव कैसे करेंगे। तो मैं बता रहा था कि मंजिल है आपका, एक बंदा स्पीड में पहुंचा और एक बंदा एक बंदा स्पीड में पहुंचा और एक बंदा स्लो में पहुंचा। तो मैं अगर बात करूं, जैसे बात कीजिए कि इस साल आपने NEET 2020 में प्रिपेयर किया, ये दोनों का तो चांस है कि सिलेक्शन हो जाएगा, मगर इन दोनों में थोड़ा डाउट है। तो एक बात बताइए, अगर आपने मान लीजिए इस साल बहुत मेहनत करी और आप चल के नीट का रिजल्ट आया, आप यहाँ से चलना स्टार्ट किए थे और यहाँ पहुँच के अटक गए, तो आपका मन नहीं करेगा कि अब आगे जाएं। लेकिन एक बात ध्यान रखिए स्टूडेंट, अगर आप ये अभी सोच रहे हैं कि अरे मेरा तो इतना प्रिपरेशन है कि हम यहाँ से चलेंगे तो यहीं तक पहुँचेंगे, तो मंजिल पे तो पहुँचे नहीं, तो क्या फ़ायदा तैयारी करने का, छोड़ देते हैं अभी। अभी ये समय स्टूडेंट के दिमाग में बहुत निगेटिविटी क्रिएट करता है स्टूडेंट। मैं उसी को दूर करने आया हूं आपके साथ ऑनलाइन। नहीं लाना निगेटिविटी यार। पेपर को हमने बनाया, पेपर ने हमें नहीं बनाया, हमने पेपर को बनाया। ये मेरी लाइफ डिसाइड करेगा यार। मैंने इसे डिसाइड किया कि 90 क्वेश्चंस बायो में ओवरऑल 180 और टाइम आवर थ्री, टाइम होगा 3 आवर। मैंने नहीं डिसाइड किया या पेपर ने डिसाइड किया, इंसान ने डिसाइड किया है ना। तो क्या ये पेपर हमारी ज़िंदगी बना सकता है, बिगाड़ सकता है? हट, ऐसा कुछ नहीं है। मैं आपको बता रहा हूं ना, आप अपना स्टडी जारी रखें, ये इंपॉर्टेंट है। देखिए कैसे आपने इस साल मेहनत करी, ठीक, यहां से यहां पहुंच गया, कोई बात नहीं, इतना नॉलेज गेन किए होंगे तभी तो यहाँ से यहाँ पहुंचे होंगे। वो नॉलेज कभी बेकार नहीं जाएगा। आप किसी भी फील्ड में जाएं कभी बेकार नहीं जाएगा। अगर आपका नेक्स्ट ईयर मन रहा कि हम और तैयारी करें, तो बताइए आप नेक्स्ट ईयर यहां से चलकर यहां पहुंचेंगे या फिर यहां से चलकर यहां पहुंचेंगे? आप यहां से चलकर यहां पहुंचेंगे, क्योंकि इस साल आपने मेहनत करके यहां से यहां तक पहुंच गए थे। अगर आप ये अभी 2 महीना मेहनत नहीं करेंगे तो आपको अगले साल यहां से चल के यहां तक पहुंचना पड़ेगा। तो सोचिए फिर आपको ज्यादा चलना पड़ेगा कि नहीं चलना पड़ेगा, सोचकर देखिए। तो आपको रुकना नहीं है, चलते रहना है। हो सकता है आप यहां से यहां पहुंच जाएं, यहां पहुंच जाएं और जी जान लगाए तो यहां पहुंच जाएं, लेकिन रुकना नहीं है, चलते रहना है। जितना स्पीड बढ़ा सकते हैं बढ़ाते रहना है, लेकिन रुकना नहीं है, चलते रहना है। ये बात फर्स्ट स्टेप और सेकंड स्टेप दोनों बच्चों को फॉलो करनी है स्टूडेंट। अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो इस साल अगर आप जी जान जोग दिए तो आप सेलेक्ट हो जाएंगे। अगर नहीं हुए सपोज that, तो सुनिए, जो भी होता है ना अच्छे के लिए होता है, ये बात हमेशा ध्यान रखिएगा। जो भी होता है अच्छे के लिए ही होता है। तो आप अगर इस साल डॉक्टर नहीं बने तो अगले साल बेटर डॉक्टर बनिएगा, बेहतर डॉक्टर बनिएगा। तो अगले साल आपको तैयारी के लिए यहां से यहां से नहीं चलना पड़ेगा, यहां से चलना पड़ेगा। तो आपका अगले साल तैयारी इजी हो जाएगा और सिलेक्शन का चांस बढ़ जाएगा। इस पॉजिटिविटी के साथ second step and first step वाले बच्चों को मायूस नहीं होना है स्टूडेंट, एनर्जेटिकली रहना है कि हम बेहतर डॉक्टर बनेंगे। इस साल नहीं बनेंगे तो अगले साल बनेंगे, लेकिन हम डॉक्टर बनेंगे। ये पॉजिटिविटी के साथ चलना है। हम अपनी पढ़ाई को प्रभावित नहीं करेंगे, किसी भी हालत में नहीं करेंगे। ये पॉजिटिविटी आपके अंदर होना चाहिए, तभी आप अपने सिलेक्शन की ओर बढ़ते रहेंगे, रुकेंगे नहीं।
ये तो मैंने बात की कि ये, ये स्टेप पर बच्चे हैं, कैसे आगे पहुंचेंगे। अब कैसे पहुंचेंगे, आइए सब्जेक्ट पर बात करते हैं। तो जो बच्चे सेकेंड एंड फर्स्ट स्टेप पर हैं, सबसे पहले आपको पता है कि आपका कौन सा टॉपिक छूटा हुआ है, वीक है, अनप्रिपेयर्ड है। आपको पता है कि आपने जब इकोलॉजी क्लास में पढ़ाया गया था तब पूरा क्लास छोड़ दिए थे, किसी कारणवश, जानबूझकर या मजबूरी की वजह से, किसी कारणवश। आप उस टॉपिक को, जैसे मैंने इनको बताया first step and third step, उसी तरीके से वीक टॉपिक को एनसीईआरटी से पढ़ के एक एक टॉपिक को प्रिपेयर कीजिए, सेल्फ नोट्स बनाइए। पहला काम आपका यही है। उसके बाद आप उस पर्टिकुलर वीक टॉपिक के क्वेश्चंस का प्रैक्टिस कीजिए। कहां से? Previous year question and NCERT based question, इतना करना है। अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में कुछ ऐसा टर्म मिलेगा जो आउट ऑफ एनसीईआरटी है, तो उसको आप अपने सेल्फ नोट्स में उस जगह नोट कर लीजिए, ऐड कर लीजिए, तो आपका सेल्फ नोट्स और ज्यादा कंटेंट केयर करेगा। अब सुनिए, आपको हम ये बता रहे हैं कि ये करने के बाद 15 मई तक आप ये काम कीजिए। 15 मई के बाद मैं अभी, अभी मैं ये मानकर चल रहा हूं ऑफिशियल नोटिस के अकॉर्डिंग कि मई के लास्ट वीक में नीट होगा, तो मानकर चलिए कि 25 मई के आसपास, फिर भी आपको 10 दिन का टाइम मिलता है। अगर मई के लास्ट वीक में हुआ तो, अगर जून में होता है तो आपको और भी टाइम मिलेगा, तब आप मूव करके इधर आ जाएंगे। खैर कोई बात नहीं, वो सब हटाइए, वो सब बाद में देखें। जब तक ऑफिशियल नोटिस नहीं आना तो हमें यही मान, यही मानकर चलना है कि मई के लास्ट वीक में 25 से 30 मई के बीच में होना है, ठीक है। तो 15 मई से आपको क्या करना है, डेली वाइज पेपर करना है, फुल सिलेबस, जैसा मैंने इनको बताया, वही टाइम लगाकर, अलार्म लगाकर, जैसे इनको बताया सेम। और उसी तरीके से पेपर एनालिसिस भी करना है। पेपर एनालिसिस कैसे करना है ये मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, तो आप भी देखेंगे कि पेपर एनालिसिस कैसे करना है। हाफ प्रिपरेशन वही होता है। उसके बाद आपको और भी टॉपिक सामने निकल कर आएगा, फिर उसको फिर से प्रिपेयर करना है। आपको अपना प्रिपरेशन ऐसे जारी रखना है। और किसी भी हालत में आपको भी मानता हूं आपको डाउट ज़्यादा आएंगे क्योंकि आपका बहुत सारा टॉपिक वीक है, तो डाउट पूछना कहाँ गुनाह है? और कौन से टीचर तुम्हें मना करते हैं डाउट बताने से? बायो में तो मैं पूरा डाउट तुम्हें बताने के लिए तैयार हूँ, फिजिक्स केमिस्ट्री में भी बताने के लिए तुम्हारे टीचर तैयार होंगे। तो ऐसा नहीं मानकर चलना है कि हमें डाउट ज़्यादा है तो नहीं पूछेंगे। अरे आप पूछो ना, आप तो डाउट पूछते हो तो हमें और खुशी होती है कि छोटा छोटा डाउट पूछ रहा है, मतलब बच्चा सीखना चाह रहा है। हमें खुशी होती है कि बच्चा उठना चाह रहा है। ये पूछते तो हमें लगता है, खुशी होता है कि वाह ये बच्चा इस बार डॉक्टर बनने वाला। ये जब पूछता है ना छोटा मोटा डाउट तो मुझे लगता है क्या मजा आ रहा है बताने में। छोटा डाउट मजा आता बताने में, इसलिए नहीं कि वो छोटा पूछ रहा है, इसलिए लगता है कि ये बच्चा ना उठना चाह रहा है। तो देखने में बहुत आनंद आता है, सुनने में बहुत आनंद आता है कि वाह ये बच्चा पढ़ाई कर रहा है, जीरो लेवल से उठ रहा है, हीरो बनेगा कुछ दिन में। तो ऐसे आप पढ़ें, हम आपको डाउट बताएंगे, आपको भी वैसे बताएंगे जैसे मैंने इनको बताया। आप मुझे सेंड करें व्हाट्सएप नंबर पे अपना डाउट, एनसीईआरटी का लाइन हो तो फोटो क्लिक करके भेजें, ये सब करके भेजें। ऐसे आप अपना प्रिपरेशन जारी रखें स्टूडेंट।
अभी मैं लास्ट में अपना व्हाट्सएप नंबर जारी करूंगा, उससे पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन दे दूं। मैं कल से यूट्यूब पर डेली वाइज इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ दोनों के क्लासेस स्टार्ट कर रहा हूं। अब जो बच्चा टारगेट का होगा वो तो इस दोनों को देखेगा। इलेवेंथ में मैं कल से ह्यूमन फिजियोलॉजी स्टार्ट करूंगा। ह्यूमन फिजियोलॉजी में मैं अभी आपको पढ़ाने जा रहा हूं डाइजेस्टिव सिस्टम। डाइजेस्टिव सिस्टम। और जो ट्वेल्थ के बच्चे हैं मैं उसको अभी स्टार्ट करने जा रहा हूं इकोलॉजी। सुनिएगा स्टूडेंट्स, जो भी बच्चे टेंथ से इलेवेंथ में आ रहे हैं, बायोलॉजी लेकर आ रहे हैं, उन्हें बहुत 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 बधाई कि आप डॉक्टर बनने जा रहे हैं। उनके बारे में मैं विशेष बातचीत करूंगा एक अलग वीडियो में कि उनको अपनी प्रिपरेशन कैसे स्टार्ट करनी है, क्योंकि आप टेंथ से इलेवेंथ में आए हैं, आप बायोलॉजी इतना डिटेल में पहली बार पढ़ेंगे, लेकिन आपको वो जल्द ही मैं बताऊंगा कि आपको कैसे अपना स्टडी स्टार्ट करना है। लेकिन फिलहाल आप अगर बायोलॉजी लेकर आगे बढ़ना चाह रहे हैं, नीट में आना चाह रहे हैं, तो आप कल से डाइजेस्टिव सिस्टम का वीडियो देखना स्टार्ट कर दीजिए। इलेवेंथ वाले बच्चे जो इलेवेंथ से ट्वेल्थ में जा रहे हैं वो बच्चे अपना ट्वेल्थ का प्रिपरेशन स्टार्ट कर दें। मैं कल से ट्वेल्थ का टॉपिक स्टार्ट कर रहा हूं, इकोलॉजी। इकोलॉजी स्टार्ट करूंगा स्टूडेंट। आप समझ जाइए कि आपके पूरे बोर्ड का थर्टी परसेंट पोर्शन इकोलॉजी है। और नीट में बात करूं तो पंद्रह क्वेश्चन के आसपास अकेले इकोलॉजी यूनिट से आती है। इसमें टोटल चार चैप्टर है, चाहे डाइजेस्टिव सिस्टम हो या इकोलॉजी हो। पढ़ाने का मेरा तरीका होगा जैसे मैं क्लासरूम में पढ़ाता हूं पढ़ाऊंगा सेम वैसे, बस यहाँ कैमरे को देख के पढ़ाऊंगा। वहां बच्चे सामने रहते हैं तो यस नो करवाता हूं, या मैं ही यस भी करूंगा मैं ही नो भी करूंगा। कैमरा कुछ नहीं बोलता है, कैमरा में ही मैं भी हूं। तो सामने बच्चे नहीं है तो मैं एज्यूम करके चलूंगा कि कैमरा ही मेरा बच्चा है, तो मैं उसी को देखकर पढ़ाऊंगा जब तक लॉकडाउन नहीं खुल रहा है। तो आप वीडियो देखना जारी रखें, मैं अब पूरी कोशिश करूंगा। आप जैसे क्लासरूम में मुझे चर भर कर पसंद करते हैं, आप ऑनलाइन भी मुझे वैसे ही चर भर के पसंद करें। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मैं इस कैमरे के अंदर वो माहौल बना दूं जो क्लासरूम में बनाकर मैं आता हूं, पूरा माहौल बना दूं। आप डेढ़ घंटे के लिए मेरे साथ बंध जाएं जैसे क्लासरूम में बंध जाते हैं। आप इकोलॉजी को पढ़ना स्टार्ट कीजिए। पढ़ाने का तरीका सेम होगा जैसे क्लास में पढ़ाते हैं।
हाँ, ऑनलाइन में थोड़ी सी चेंजेस आएगी, मैं बोर्ड पर सब कुछ बनाऊंगा, एक्सप्लेन करूंगा, टोटल चीज एक्सप्लेन करूंगा, और बोर्ड पर जो भी लिखा रहेगा इसका फोटो आपको यूट्यूब के नीचे लिंक रहेगा, उस वीडियोस के नीचे डिस्क्रिप्शन में आप उस पर जाएंगे तो आपको बोर्ड पर लिखा हुआ भी सारा मैटर मिल जाएगा। उसके बाद आज जो मैंने पढ़ाया उसका नोट्स डेली वाइज वो आपको डेली वाइज हर वीडियो में मिलेगा, सुंदर नोट्स। और आज मैंने जितना पढ़ाया, सपोज that आज मैंने इकोलॉजी का इंट्रोडक्शन पढ़ाया, तो एनसीईआरटी में उसका कहाँ पोर्शन दिया हुआ है उसका आपको फोटो, यानी इतना मटेरियल आपको डेली वाइज मिलेगा। बोर्ड का लिखा हुआ टोटल मैटर, नोट्स जो मैं क्लासरूम में लिख-, लिखवाता हूं वो मैं आपको लिख के दूंगा डेली वाइज, जो डेली जितना पढ़ाऊंगा, और उस पर्टिकुलर टॉपिक का एनसीईआरटी का क्लिक, ताकि आप अपने एनसीईआरटी में वही चीज पढ़ें डेली वाइज। मैं क्लासरूम में भी ऐसे कराता हूं। तो आप अपने स्टडी को प्रभावित नहीं करें, चाहे वो बच्चे टेंथ से इलेवेंथ में आने वाले हों या फिर इलेवेंथ से ट्वेल्थ में जाने वाले हों, आप जारी रखें। और टारगेट वाले बच्चे जो रिपीटर हैं या फिर टारगेट में अभी गए थे, अगर उनके पास समय है, उनका डाइजेस्टिव सिस्टम और इकोलॉजी वीक पोर्शन में है, तो आप जरूर मेरे वीडियो को देखें। आप सेल्फ नोट्स नहीं बनाएं, आप मेरे वीडियो पर डिपेंड हो जाएं। मैं नीट से पहले आपका ये टॉपिक खत्म करने की पूरी कोशिश भी करूंगा। और अगर आप ये वीडियो देख लेते हैं, यकीन मानिए स्टूडेंट, पंद्रह क्वेश्चन आएगा इकोलॉजी में, मेरा पूरा प्रयास रहेगा पंद्रह का पंद्रह मेरे नोटबुक से रहे, पिछली बार भी रहा है। और पूरा ह्यूमन फिजियोलॉजी मैं खत्म करूंगा तुम्हारे नीट से पहले, उसमें तो मैं, मैं पूरा प्रयास करूंगा कि पूरे ह्यूमन फिजियोलॉजी से पंद्रह सवाल आता है, टोटल क्वेश्चन हमारे नोटबुक से रहे, पिछले साल भी आया है। मैं ऐसा प्रयास करूंगा। अब एक दो क्वेश्चन इधर उधर स्लिप हो जाता है बाय चांस, लेकिन मेजोरिटी क्वेश्चन हमारे नोटबुक से ही रहेगा। अगर टारगेट का बच्चा ये दोनों वीडियो देखता है, उसका थर्टी क्वेश्चन मैं प्रिपेयर करा दूंगा ह्यूमन फिजियोलॉजी और इकोलॉजी से। तो आप इस वीडियो को जरूर देखें। कल से आपका स्टार्ट हो रहा है डाइजेस्टिव सिस्टम और इकोलॉजी। जो भी बच्चे इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो आज ही हमारे channel RBC Raman biology classes को सब्सक्राइब करें और डेली वाइज आप वीडियो जैसे जैसे नया नया वीडियो आए आप देखते जाइए। अगर आपको विशेष जानकारी कोई भी प्राप्त करना हो तो विशेष जानकारी के लिए आपको जो भी चीज़ जानना हो, बायो में डाउट हो या फिर पढ़ने का तरीका जानना हो, कैसे पढ़ें कैसे क्या करें, सर हमें समझ में नहीं आ रहा, सर हम टेंथ से इलेवेंथ में आ रहे हैं, बायोलॉजी लें क्या, सही है क्या, हम इलेवेंथ से ट्वेल्थ में जा रहे हैं सर, मगर ऑनलाइन क्लासेस चल रही है, ऑफलाइन तो चल नहीं रही है, कैसे किया जाए। तो ऐसे बच्चों के लिए मैं उनको मोबाइल नंबर दे रहा हूँ, वो बच्चे बेहिचक मुझे कॉल करें eight zero nine four eight eight nine one six eight. फिर से मैं रिपीट करता हूँ, eight zero nine four eight eight nine one six eight. एक बार हिंदी में बोल लेता हूँ, अस्सी चौरानवे अठासी इक्यानवे अड़सठ। इस नंबर पर आप व्हाट्सअप करें, मैसेज करें, कॉल करें। अगर आपका कॉल रिसीव नहीं किया जाता है तो आप वेट करें, आपको बैक किया जाएगा। अगर आपका व्हाट्सएप मैसेज सीन करके छोड़ दिया जाता है, ये ना सोचें कि आपको इग्नोर किया गया है, फ्री होते ही आपको रिप्लाई किया जाएगा। आप बेहिचक इस नंबर पर संपर्क करें, आपको विशेष जानकारी जो भी प्राप्त करनी हो। तो स्टूडेंट, नेक्स्ट वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम कैसे टेस्ट पेपर अटेम्प्ट करें और कैसे हम उस पेपर का एनालिसिस करके इंप्रूव करें, और हम रूम पर किसी पर्टिकुलर टॉपिक को प्रिपेयर करने के बाद कैसे क्वेश्चन प्रैक्टिस करें, क्या सही तरीका है, और हम उसका एनालिसिस करके उससे ज़्यादा से ज़्यादा आउटपुट कैसे लें। तो नेक्स्ट वीडियो आप देखना ना भूलें कि क्वेश्चन प्रैक्टिस कैसे करना है। और इसके साथ साथ हो जाइए कल से तैयार डाइजेस्टिव सिस्टम और इकोलॉजी के लिए। धन्यवाद।